नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सभी के बिहार के सबसे बड़े न्यूज चैनल में। इस वक्त एक बेहद बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ गई है। लालू प्रसाद यादव की रिहाई को लेकर इस वक्त एक बेहद बड़ी खबर। तेज प्रताप यादव ने सभी लोगों से अपील किया था कि लालू प्रसाद यादव की रिहाई के लिए राष्ट्रपति के पास चिट्ठी लिखे। एक लाख से ज्यादा चिट्ठी राष्ट्रपति के पास पहुंची और लालू प्रसाद यादव को रिहाई मिलने वाली है। तो बड़ी खबर पांच मिनट के अंदर विस्तार से। वहीं सुशासन की सरकार ने एक और कानून को लागू कर दिया। इस कानून के लागू होने के बाद में आपको बिहार में शराब पीने और पिलाने पर सख्त पाबंदी लगा दी गई है। तो बड़ी खबर मात्र पांच मिनट के अंदर। तेज प्रताप यादव ने कहा, अभी तो यह ट्रेलर था, फिल्म पूरी बाकी। लालू प्रसाद यादव को रिहाई कराने के लिए पूरी तैयारी कर ली गई है। जी आपको बताएं कि तेज प्रताप यादव ने साफ तौर पर कहा कि बहुत जल्दी लालू प्रसाद यादव जेल से बाहर आ सकते हैं। वहीं Rahul Gandhi ने सीधे नीतीश कुमार और समेत विपक्षी नेताओं पर निशाना साधते हुए कहा कि आज कुछ लोग साफ तौर पे मोदी सरकार के विरोध में बोल नहीं सकते क्योंकि उनके अन्न को खाते हैं। वहीं आपको बताएंगे आज बड़ी खबर के अंदर कि मोदी सरकार की लोकप्रियता में 30 परसेंट की गिरावट देखने को मिली और दरअसल यह गिरावट इसलिए देखने को मिली, कृषि आंदोलन को लेकर यह गिरावट देखने को मिल रही है। तो पूरी खबर विस्तार से पांच मिनट के अंदर। वहीं आपको बता दें कि tejaswi yadav के पार्टी का ऐलान, बहुत जल्दी tejaswi yadav मुख्यमंत्री की भूमिका में नजर आ सकते हैं। tejaswi yadav मुख्यमंत्री बन सकते हैं। तो बेहद बड़ी खबर आ रही है। सभी खबरों को एक एक कर विस्तार से बताएं उससे पहले अगर आप भी निष्पक्ष पत्रकारिता का समर्थन करते हैं तो इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर कर दें, साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें। आइए बढ़ते हैं एक और बड़ी खबर की ओर। लालू प्रसाद यादव के चाहने वाले लोगों के लिए बेहद ही बड़ी खबर है और बहुत ही बड़ा दिन है। लालू प्रसाद यादव की याचिका पर 5 फरवरी 2020 को 21 को सुनवाई हो रही है और इसको लेकर बेहद बड़ी खबर आ रही है कि लालू प्रसाद यादव को रिहाई मिल सकती है। 4 तारीख को लालू प्रसाद यादव के समर्थक में लिखी गई चिट्ठियों को राष्ट्रपति के पास भेजी गई थी। इन सभी चिट्ठियों को राष्ट्रपति ने पढ़ा, उसके बाद भी अभी डिसीजन लेना बाकी। वहीं आपको बता दें कि 8 तारीख को लालू प्रसाद यादव के सजा का आखिरी दिन यानी लास्ट पूरे पूरे जी आधे दिन पूरे हो जा रहे हैं और लालू प्रसाद यादव फिलहाल स्वास्थ्य से लेकर ग्रसित बताए जा रहे हैं। लालू प्रसाद यादव के स्वास्थ्य में गिरावट होने के कारण उनको अभी एम्स हॉस्पिटल दिल्ली के अंदर इलाज जारी है। लालू प्रसाद के अच्छे स्वास्थ्य की कामना नीतीश कुमार भी करते हुए साफ तौर पे यह कहते हुए नहीं थके कि पूरी तरीके से लालू प्रसाद यादव के साथ हूं, लेकिन लालू प्रसाद यादव की फोन पर समाचार नहीं ले पाता और उनके स्वस्थ शीघ्र स्वस्थ होने की कामना करता हूं। लालू प्रसाद यादव की रिहाई की मांग पक्ष और विपक्ष दोनों लोग करने लगे हैं, लेकिन 5 तारीख यानी आज ही सुनवाई होनी है आज रांची कोर्ट सुनवाई करेगा इस मामले पर और तय हो जाएगा कि क्या लालू प्रसाद यादव जेल से बाहर आ सकते हैं या नहीं आ सकते हैं। तो जैसे ही बड़ी खबर आ रही है, अभी अभी आपको बता रही कोर्ट से बड़ी खबर आ रही है कि कोर्ट में इस मामले को लेकर सुनवाई जारी है और कोर्ट जैसे ही अपना बड़ा फैसला सुनाएगी, उस फैसले को आपको सबसे पहले हम दिखाएंगे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और अगर आप भी tejaswi yadav या फिर जी आपको बता दें लालू यादव के चाहने वाले हैं और चाहते हैं कि लालू प्रसाद यादव जेल से जल्दी से जल्दी बाहर आए, तो अपना समर्थन इस वीडियो को लाइक करके जरूर दर्ज कीजिएगा। जी हां, आपके समर्थन का हमें इंतजार रहेगा। वीडियो में लाइक करके अपना समर्थन दर्ज कीजिए। अगर आप चाहते हैं कि लालू प्रसाद यादव जेल से बाहर आए तो तेज प्रताप यादव ने लालू प्रसाद यादव को लेकर हुए कहा कि वो गरीबों के नेता हैं, गरीबों के आवाज बने रहे काफी लंबे समय तक और पूर्व रेल मंत्री और मुख्यमंत्री रह चुके हैं। वहीं आज की एक और बड़ी खबर की बात करें तो नीतीश सरकार का बड़ा फरमान, कहा कि शराबबंदी कानून को सख्ती से लागू करने के लिए अब गोदाम और दुकान या फिर मकान की नीलामी हो जाएगी। अगर आपके घर में किसी प्रकार से शराब पाया जाता है तो नीतीश सरकार आपके घरों की नीलामी कराएगी। नीतीश सरकार ने कहा कि दरअसल कानून के बनने के बाद में यह बेहद जरूरी था कि सख्ती के साथ इस कानून को पालन कराया जाए और सख्ती के साथ पालन कराए जाने के बावजूद भी कुछ असामाजिक तत्वों के द्वारा शराब की बिक्री जारी थी। इन बिक्रियों पर कंट्रोल करने के लिए और इन बिक्रियों को रोक लगाने के लिए सरकार ये बड़ा कदम उठा रही है। सरकार ने बड़ा कदम उठाते हुए उन सभी लोगों के मंसूबे पर पानी फेर दिया जो लंबे समय से यह शराब के कारोबार कर रहे थे और अपने घरों के अंदर शराब की भारी खेप रखे हुए थे। अब सभी लोगों को यह निर्देश दे दिया गया है और सुशासन की सरकार ने साफ कहा है कि अगर आप शराब को घरों में रखते हैं या मकानों में रखते हैं, दुकानों में रखते हैं या किसी खाली स्थानों पर रखते हैं तो अब आपकी दुकान मकान स्थान की नीलामी हो जाएगी पकड़े जाने के बाद में। तो बेहद ही बड़ी खबर है और आपको बता दें कि इस खबर के बाद में पूरे पूरा बिहार हिल चुका है। आइए बढ़ते हैं एक और बड़ी और महत्वपूर्ण खबर की ओर। तेज प्रताप यादव का विकराल रूप, कहा गया कि तेज प्रताप यादव ने पिता को रिहाई कराने के लिए समर्थकों से अपील किया था कि वह राष्ट्रपति के पास चिट्ठी लिखे और उनको भी इस बात का उम्मीद नहीं होगा कि राष्ट्रपति के पास देशों से अलग-अलग देश के कोनों से इतनी चिट्ठियां लिख जाएंगी कि इसका कोई अनुमान ही नहीं। हालांकि आपको बता दें कि आरजेडी ने कहा कि ये तो सिर्फ और सिर्फ एक ट्रेलर था, फिल्म पूरी बाकी। हमारे समर्थक आज भी उतने ही समर्थक देते हैं जितने पहले दिया करते थे। आज जितने लोग हमारे साथ हैं, उनका मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। लालू प्रसाद यादव की रिहाई की मांग करने के लिए तेज प्रताप यादव ने लोगों से यह अपील किया था कि राष्ट्रपति के पास वो चिट्ठी लिखे और नजदीकी पोस्ट ऑफिस से उसको राष्ट्रपति भवन तक पोस्ट कराया जाए। हालांकि सभी चिट्ठियों को पोस्ट कराया गया था और तेज प्रताप यादव भी जहां राष्ट्रपति से मिलने की इच्छा भी जाहिर कर चुके थे। राष्ट्रपति से मिलने की इच्छा तेज प्रताप यादव ने जाहिर करते हुए कहा कि पिता की जल्दी से जल्दी रिहाई हो, इसकी मैं कामना करता हूं और जल्दी से जल्दी मैं राष्ट्रपति से मिलकर इस बात को कंफर्म करूंगा कि आखिरकार जी हाँ, पिता यानी लालू प्रसाद यादव जेल से कब बाहर आएंगे। यह बेहद बड़ी खबर है। आइए बढ़ते हैं एक और बड़ी खबर की ओर। जी हां, कांग्रेस ने सियासत करना शुरू कर दिया है। आपको बता दें कि नवजोत सिंह के घरों पर अब जी हां, ट्रैक्टर चालक दिल्ली में हिंसा के दौरान एक ट्रैक्टर चालक की मौत हुई थी और ट्रैक्टर चालक के घर पर जी हां, Rahul Gandhi के पार्टी के लोग पहुंचे, साथ ही साथ सोनिया गांधी समेत कई बड़े नेता कांग्रेस के पहुंचे और बताया कि हम उनके साथ हैं। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि किसान आज सड़कों पर बैठे हुए हैं, लेकिन मोदी सरकार को इस बात का अंदाजा भी नहीं था कि लाल किले पर जिस तरीके का हंगामा उन्होंने करवाया और उसके बाद में इस हंगामे के बाद में देशद्रोही बता करके किसानों को भगा दिया जाएगा, लेकिन इनके मंसूबे पर किसान आंदोलनकारियों ने पानी फेर दिया और भारी समर्थकों की झूठ से अपने बाहों को बहुत ज्यादा मजबूत कर लिया। जो कभी वीरान का हुआ करते थे, आज वहीं गुलजार हो गए हैं। किसानों के लिए समर्थक में उतरे Rahul Gandhi और Rahul Gandhi ने ऐलान किया कि बहुत जल्दी उनकी पार्टी की सरकार बनेगी, बहुत जल्दी वो प्रधानमंत्री बन सकते हैं। आइए बढ़ते हैं एक और बड़ी और महत्वपूर्ण खबर की ओर। इस वक्त की बेहद ही बड़ी खबर आपको बता देते हैं कि किसानों ने जो कई ऐसे गलत तरीके से कृषि जो आपको बता दें, किसान सम्मान निधि योजना द्वारा मिलने वाले रकमों को किसान लिए, जिसके बाद में बिहार सरकार ने उन सभी पे रोक लगाते हुए अकाउंट नंबर जारी कर दिया है। अब सभी को अपना पैसा भेजना पड़ेगा। लिए हुए पैसे को, अवैध तरीके से लिए हुए पैसे को और जो किसान नहीं है उन लोगों के द्वारा लिए गए पैसों को अब सरकार ने वापस मांगा है। कहा है कि ये पैसे गलत तरीके से भेजे गए, जिसके कारण इसमें पैसों में काफी घोटाले हुई, इन पैसों को जल्दी से जल्दी लोगों से लिया जाए। तो सरकार ने एक बड़ा ही रुख अपनाया और सरकार ने अपनी करम नरम रुख से लोगों से अपील किया है, जिला अधिकारियों से अपील किया है कि उन सभी लोगों से जो गलत किसान हैं उनसे पैसा ले लिया जाए। आइए बढ़ते हैं एक और बड़ी और महत्वपूर्ण खबर की ओर। जी आपको बता दें, संपूर्ण शराबबंदी कानून के बावजूद भी बिहार के अंदर शराब का मिलना लाजमी हो चुका था। और वहीं आपको बता दें कि दीपावली, होली और जी आपको बता दें कि चुनाव में भारी भरकम जी शराब का खेप पहुंचता था, लेकिन होली के जी होली के लिए खेप मंगाए हुए लोगों को अब बहुत ही बड़ा महंगा पड़ेगा और अवैध तरीके से शराब बेचने वाले लोगों को अब बहुत ही बड़ा महंगा पड़ेगा। अगर गलती से भी शराब की खेप आपके घरों में, आपके शहरों में पकड़ी जाती है तो आपको बता दें कि अब नीलामी होगी, घरों की नीलामी होगी, गोदामों की नीलामी होगी और साथ ही साथ आपको बता दें कि खुले स्थान पर रखे गए जमीनों पर भी नीलामी हो सकती है। तो इसको लेकर सरकार ने बहुत ही कड़ा रुख अपनाया है और संपूर्ण शराबबंदी कानून को अच्छे तरीके से पालन हो, इस सभी चीजों का ध्यान देते हुए सरकार ने यह अपील किया है कि अब जी जिला अधिकारी इन सभी चीजों पर नकेल लगाएं। बहुत ज्यादा जरूरत है कि इन सभी चीजों पर नकेल लगाते हुए अपने कड़े रुख को अपनाया जाए। तो बेहद ही बड़ी खबर थी आज की। आज के लिए बहुत ज्यादा बनेगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।